अगर आपको रिमाइंड करा दू हम कर क्या रहे हैं हम कर रहे हैं चैप्टर वाइस एंप्टर वाइस डिसकर्स कर लिया है अगर अभी तक आपने वो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करवा दिये तो आप वो देख लिए जेगा अब हम डिसकर्स कर रहे हैं फनेशल मेनेजमेंट के चैप्टर वाइस एंप्टर वाइस एंप्ट वाइस एंप्टेवास करया हैं ठीक है और आप हमारा एप भी डाउनलूट कर सकते हैं जहां पे आपको डेली जीके क्विजिस, टॉपर स्ट्रेटेजिस, पास्टियर पेपर्स, एक्जाम अपडेट्स, लाइव वीडियो सेशन्स और मंतली जीके अपडेट्स मिलती नहींगी और अगर आप अपनी पर्फॉर्मेंस को बूस्ट करना चाहते हैं तो जल्दी से अनुजिंदल.in पे जाएए, महाँ पे बाई कोर्स पे जाके, ESI पे जाके, कोर्स में अन्रोल कर लीजिए महाँ पे आपको हरे की टॉपिक की डिटेल्ड वीडियो और पीडियो अविलेबल हो जाएंगे तो चलें आप अपने MC कोर्शन की और तो फर्स्ट कोर्शन है वर्किंग कैपिटल इस डिफाइन एस वर्किंग कैपिटल किसे कहते हैं हम तो बेसिकली हम से पूचा गया है कि वर्किंग कैपिटल का फॉर्मुला क्या है इधर बोला गया है मतलब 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 करेंट ले टीजोन करेंट 0 मतलब करेंट लीटी चिसलावलिडिति माइनस कर अचिनग इस अगर्मुला क्या गया है इस नोन करेंट अशची मैनस Х expired को आद्चन अचिन एक mesmo minus current assets इन चारों में से working capital हम किसे कहते है तो बहुत ही हमारा simple question है working capital होता है हमारा current assets minus current liabilities working capital क्या होता है current assets minus current liabilities तो इसका right answer हो जागा option number है access of current assets over current liabilities अब यहाँ पर हम याद रखें जो हमारी working capital होती है वो भी दो type की होती है कौन सी gross working capital या फिर networking capital जो gross working capital हो गई वो से हम कहते है current assets मतलब जब सिरफ current assets की बात हो रही हो current assets की बात हो रही हो that is gross working capital जब हम current assets में से अपनी current liabilities को deduct कर ले that is networking capital छीक है चलें आगे next question की ओर मैं लेंग्वेंज में बोलूं current working capital का मतलब की है कि वो requirements जो day to day business में run करने की हो गई ठीक है that is working capital requirements next question है हमारा find out the cash conversion period if the receivable conversion period is 40 days deferral period is 30 days inventory holding period is 25 days तो हमें cash conversion period निकालना है तो अगर मैं बात कर लूँ तो यह हमारी operation cycle यह working capital cycle दे रखी है ठीक है कि एक cash हमारा कब convert हो जाता है वो कैसे निकलेगी यह वहारी उसका क्या होता है receivables conversion period receivables conversion period plus inventory holding period minus deferral period sir receivable conversion period का मतलब क्या होता है कि let's suppose मैंने credit sales करी क्या करा credit sales करी तो on an average on an average हमारे debtors हमें कितनी days में payment कर रहे है that is receivable conversion period तो जो की हमारा यहां पे है 40 days फिर हमारा inventory holding period inventory holding period का मतलब क्या होता है कि जब हमारे हमने raw material खरीदा cash से तो वो जो raw material purchase हुआ वो sale उने में कितना time ले रहा है that is inventory holding period जिसमें हमारा आ जागा कि raw material conversion period आ जागा finished good sales period आ जागा ठीक है तो inventory holding period हमारा हो गया 25 days और deferral period क्या होता है deferral period होता है कि हम अपने कितनी दिन में payment कर रहे हैं हमने भी तो material किसी से खरीजा होगा अगर let's suppose हमने credit में purchase करते हैं तो कितनी days में हम payment करते हैं अपने suppliers को that is deferral period deferral period आ जागा 30 days का तो इसका answer क्या हो जाएगा 35 40-3010 plus 25 35 तो 35 days तो correct answer हो जाएगा option number C 35 days चीक है अब याद रखना सिरफ randomly वीडियो मत देखना करना क्या है एक paper लेना उसमें 5 तक लिखना और check करना कि कितने questions आपके सही हो रहे हैं या कितने गलत हो रहे हैं अगर maximum सही हो रहे हैं तो well and good अगर maximum गलत हो रहे हैं तो आपको इस chapter को क्या करना है revise करना है ठीक है चले next question की और third question की और अपने next question है a dash working capital strategy calls for a high level of current assets in relation to sales कौन सी strategy में हमारी जो current assets होते हैं वो ज़्यादा रखे जाते हैं तो aggressive में conservative में moderate में या both A and B में किस strategy में तो इसका answer ये बहुत ही direct question है हमारा इसका answer हो जाएगा हमारा option number B conservative conservative रहते हैं हम safe रहते हैं जब अपने current assets को high रखते हैं जिससे insolvency के chances less रहते हैं aggressive में क्या होगा हम अपने current assets को low रखेंगे moderate में normal रखेंगे और conservative में current assets को high रखेंगे जब हमारे current assets high होंगे तो हमारा कभी insolvency का डरी नहीं रहेगा तो इसका answer रहेगा option number B conservative working capital strategy ठीक है समझ आ रहा है चले next question की और अगर किसी की भी detail में explanation चाहिए हो you can mention me in the comment box और telegram channel next अता है positive networking capital implies that अब यह हमने बात करें networking capital का मतलब क्या होता है networking capital का मतलब होता है current assets minus current liabilities अब positive networking capital का मतलब क्या हो गया obvious है कि current assets की value current liabilities से ज़्यादा होगी तब इँ answer positive आएगाлек अगर current assets कम होंगी current liabilities से तो answer क्या आ आजागा नेगेटिव तो पॉजिटिव नेट्स के हुगा ओक्रैंट ऐसे अभर जादा है हमारे करेंट लयाबिलिटीज तो कहां से नॉट कंफरेबल यह तो कंफरेबल पोसिशन घ्लिक्विडिटी अच्छी है हमारे की करेंट ऐसेट इनफ है कि हम फुलफिल कर पाएंगे current liabilities को तो यह option हमारा होगा गलत next दे रहा current ratio is less than 1 current ratio क्या होता है current ratio होता है current assets upon me current liabilities यह बोला current assets upon me current liabilities less than 1 अच्छा कोई भी ratio less than 1 कब आएगी जब उपर वाली चीछ छोटी होगी नीचे वाले से numerator छोटा होगा denominator में से जैसे अगर मैं बात करूँ तो 10 by 50 जो की हमारा हो जाएगा 0.2 I think अना तो यह क्या है 1 से less आ रहा है अगर यह amount उपर वाली बड़ी चली गई अगर equal होती है तो हमारा 1 के बराबर आजाता है अगर बड़ी हो जाती है बड़ी हो जाती है नेक्स्ट क्या बात बोल रखी है Current Assets are Partly Finance out of Long Term Sources यह क्या बात बोल रखी है उन्होंने बोला जो Current Assets है वो Finance करेंगे हैं Long Term Sources के तुरू अभी हमने बताया कि Current Assets ज़्यादा है Current Reliabilities है तर बिलकुल ठीक बात जब Current Assets ज़्यादा है current liabilities से तो obvious है जो extra current asset कहां से आया होगा किसी long term sources से current liabilities तो हमने minus कर दी तो ये हमारा क्या हो जाएगा correct option हो जाएगा option number C कि जब हमारा positive networking capital है तो current assets are partly financed out of long term sources ये सो चुनो ज़र अगर let's suppose current assets हैं हमारे 100 और current liabilities हैं 17 तो ये 30 रुपे कहां से इस 30 रुपे कहां से आया होंगे ये आया होंगे हमारे non current assets non current liabilities non current liabilities के आओगी हमारे long term sources so the correct option is option number C current assets are partly financed out of long term sources चीक है समझा गया चले next question की और next question है under hedging approach dash funds should be used to finance the fixed portion of working capital requirement so hedging approach में hedging approach में जो funds होते हैं fixed portion वाले वो किसके दूरू finance कर जाते हैं long term funds, short term funds, maximum funds, minimum funds तो भाई आगर कोई C और D सोच रहा है तो तो already गल लेता है क्योंकि जब हम funds की arrangement की बात करते हैं तो long term funds हो सकते हैं या तो short term funds हो सकते हैं तो अब long term या short term ये decide करना है लेकिन ये decide करने से पहले सर ये बता दो ये fixed proportion of working capital क्या होता है देखो जब working capital requirement की बात कर रहें तो इसको हम दो categories में और बाट सकते हैं एक होती है हमारी permanent permanent working capital एक होती है हमारी temporary temporary working capital सर दोनों में फरक क्या होता है अब जब working capital requirement की बात बूली तो मैंने देखा मेरे business में minimum तो 50,000 हर बार चाहिए चाहिए let's suppose मेरे एक shop थी मैंने देखा 50,000 तो हर एक बार चाहिए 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 बेकार से बेकार condition हो shop की sales high हो चाहिए low हो 50,000 तो minimum मेरे को maintain रखना ही पड़ता है इतने तो मेरे को working capital चाहिए चाहिए तो यह हो जाती है हमारी permanent working capital वही मैं कि देखा रहा हूँ कि कभी कबार मेरे को कुछ extra working capital की requirement बढ़ जाती है कभी कबार अच्छी sales हो जाती है या कुछ और requirement बढ़ जाती है जिससे होता क्या है कि 10,000 पे मेरे को और चाहिए हो सकते है working capital के लिए तो that permanent portion जो मुझे किसी भी condition में चाहिए that is permanent working capital और जो कभी कबार चाहिए हो सकती है that is temporary working capital अगर इनके diagrams बनाऊ तो कैसे बनते हैं permanent वाला और यह working यह हो गया उस firm के लिए जो grow कर रही है grow कर रही है तो उसकी permanent working capital भी change हो रही है let's suppose मैंने नहीं नहीं शॉप खुली तो मेरी permanent working capital कम होगी धिरे धिरे permanent increase करेगी महीं अगर मैं बहुत stable firm हूँ already कई सालों से खुली हूँ तो मेरी permanent fixed रहेगी और temporary working capital भी change होती रहेगी ठीक है यह हमारे diagram होगे permanent or temporary working capital के तो अब question क्या था use to finance the fixed portion fixed portion कौन सा हो गया permanent working capital ठीक है अब hedging approach में क्या होता है अगर मैं इसे erase कर दूँ सबको hedging approach में क्या होता है hedging approach क्या कहते है कि कहां से erase करना चाहिए hedging approach ही हमारी matching approach होती है कौन से होती है matching approach matching approach क्या क्या कहता है उसको हम finance करेंगे long term sources से और जो temporary है fixed मेरा यहां पर मतलब permanent हो गया जो temporary portion है उसे हम करेंगे short term funds है Sir ऐसा क्यों? Sir ऐसा इसलिए जो fixed proportion है वो मैं long term purpose के लिए चाहिए हर रोच चाहिए चाहिए तो इसलिए हम long term से invest करेंगे महीं temporary जो कभी का बार चाहिए वो short term funds के दुरू finance करेंगे ठीक है तो इसका correct answer हो जागा हमारे पास option number A long term funds ठीक है कोई doubt यह questions हो गए हमारे अब 5 में से कितने सही होए यह आपको देखना है ठीक है अब last question हर बार की तरह जिसका answer आपको मुझे comment box पर देना है question क्या है बहुत ही easy है कि net operating cycle increases if अभी हमने operating cycle की बात करी कि जो हमारा cash होता है वो पहले inventory में change होता है inventory से let's suppose production हो रही है production के बाद finished good बना finished good के बाद receivables, receivables के बाद फिर cash हो गया that is operating cycle net operating cycle तो कब increase हो जाएगा जब more raw material is purchased payment to creditors is made earlier goods are sold in a shorter period या both A and B किस condition में हमारा operating cycle increase कर जाएगा यह answer मुझे को आपको comment box पर देना है ठीक है अब हम मिलेंगे next class पे same time Thursday 2 p.m Thursday को 2 p.m पे और अगर कोई भी doubts है तो आप मुझसे comment box पर पूछ सकते है या कोई suggestions है वो आप comment box में दे सकते है या फिर telegram channel पर दे सकते है या कोई topic आप चाहते हो कि मैं वो explain करूँ next class में तो वो मैं कर दूँँगा आप मिरे को बता सकते हो और अगर फर्स टाइम आ रहे हो तो subscribe button क्लिक कर लो bell icon पर क्लिक कर दो ताकि Thursday को 2 p.m आपको notification मिल जाए तो that's all for today बाई बाई टेक केर सी यू सून